Assalam o alykum, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त orange cheese cake की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसको बनाना बहुत ही आसान है और वो लोग जिनके पास अवन नहीं है या फिर क्विक एंड ईजी वो बनाना चाहते हैं cake without egg without oven, तो वो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही tasty बन के तैयार होती है। तो आइए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने सबसे पहले ट्वेंटी मैरी बिस्किट्स लिए हैं। अगर आपको कोई और बिस्किट पसंद है तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। डाइजेस्टिव बिस्किट भी इसमें यूज़ होते हैं, लेकिन मुझे मारी बिस्किट्स पसंद है तो मैं इस यहाँ पर वो यूज़ कर रही हूँ। इसको एक चॉपर में डाल के अच्छी तरह से हैमर से मैंने चूरा कर लिया है। आप चाहें तो चॉपर में भी चॉपराइज कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसको बारीक पीस लीजिएगा और उसमें फिफ्टी ग्राम अनसॉल्टेड यानी कि फीका मक्खन हमें फिफ्टी ग्राम डालना है। थोड़ा सा मेल्ट करके हल्का सा मेल्ट कर लेंगे और उसको इसमें शामिल करके अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। कोई भी जो है वो बिस्किट हमारा खाली नहीं रहना चाहिए। अब ये लूज बॉटम पैन लिया है मैंने। अगर आपके पास नहीं है तो आप किसी भी डेजर्ट के बाउल में भी इसको सेट कर सकते हैं। बस ये कि वो केक की शक्ल में बाहर नहीं आएगा, एक अच्छे डेजर्ट की तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसकी बेस में हम ये अपने जो बिस्किट्स के क्रम हमने किए हैं वो डाल देंगे और अच्छी तरह से स्पून की मदद से इसको प्रेस कर देंगे। अच्छी तरह से प्रेस करेंगे क्योंकि ये हमारी केक की बेस तैयार हो रही है। और इसको आधा घंटे के लिए हम रेफ्रिजरेटर में रख देंगे, यानी कि फ्रिज में रख देंगे और अच्छा ठंडा होने देंगे। एक सौ बीस एम एल मैंने हैवी व्हिपिंग क्रीम ली है। मैं विपी विप की यहाँ पर क्रीम यूज़ कर रही हूँ। आप अपनी मर्जी से कोई भी कंपनी की यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसको बीट करना है। पाँच से छः मिनट में ये अच्छी सॉफ्ट पीक की तैयार हो जाएगी। सॉफ्ट पीक बनते ही इसको हमें रोक देना है। यहाँ मैंने एक सौ बीस ग्राम क्रीम चीज़ ली है अनसॉल्टेड, ज़्यादा सॉल्टी या किसी और फ्लेवर में नहीं लीजिएगा। कास्टर शुगर यानी कि घर की सादी पिसी हुई चीनी ली है फोर टेबल स्पून। इसको अच्छी तरह से फोल्ड कर लिया है क्रीम चीज़ के अंदर। जो हमने व्हिपिंग क्रीम बीट की थी वो हमने एक साइड पर रख दी है और ये क्रीम चीज़ के अंदर हम चीनी को अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। अब यहाँ में मैंने three tablespoon orange jam लिया है। अगर आपके पास ऑरेंज जैम नहीं है तो आप ऑरेंज एसेंस और ऑरेंज कलर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इससे इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का आता है। तो ये इसके अंदर मैंने डाल दिया है। इसको भी बीटर से बीट कर लेंगे बहुत अच्छी तरह से ताकि जैम जो है वो हमारी क्रीम चीज़ के साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। अब एक पैन लिया है, टू टीस्पून जेलेटिन पाउडर लिया है और उसमें टू टेबल स्पून मैं ठंडा पानी डालूंगी और उसको थोड़ी दस से पंद्रह मिनट के लिए हम सोक कर देंगे। टू टेबल स्पून ठंडा पानी यूज़ करेंगे फ्रिज का और उसको जो है हम सोक करेंगे। उसकी वजह से ये जेलेटिन जो है वो फूल जाएगी।
अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि इक्वली जो है हमारी जेलेटिन सोक हो जाए। अब डबल बॉयलर लेंगे। ये देखें कितनी अच्छी सी फूल गई है और इसको डायरेक्ट चूल्हे पे गर्म नहीं करना है। इससे इसका जो है जो जिस चीज़ के पर्पस के लिए हम यूज़ कर रहे हैं इसको केक को जमाने के लिए, वो नहीं हो पाएगा। बस जैसे ही पार्टिकल डिज़ोल्व होते हैं हमें जेलेटिन को चूल्हे से उतार लेना है और हल्का सा ठंडा करके क्रीम चीज़ वाले मिक्सचर में मिला देना है। क्रीम चीज़ वाले मिक्सचर में मिलाना है, क्रीम वाले क्रीम में, व्हिप्ड क्रीम में नहीं मिलाना। अब इसको भी अच्छी तरह से बीट कर लेंगे, अच्छी तरह से जेलेटिन मिक्स हो जाए। अब ये जो व्हिपिंग क्रीम हमारी बीट होके रखी हुई थी, इसमें थोड़ा थोड़ा सा क्रीम चीज़ वाला मिक्सचर डालेंगे और स्पैचुला से फोल्ड करेंगे। यहाँ पर हमें बीटर का यूज़ नहीं करना है। अच्छी तरह से फोल्ड करेंगे ताकि क्रीम और क्रीम चीज़ वाला मिक्सचर बहुत अच्छे से कंबाइन हो जाए। अब ये जो हाफ आवर के लिए हमने केक का बेस बना के रखा था वो ठंडा हो चुका है। इसमें मैं सारी क्रीम का बैटर डाल दूंगी। अच्छी तरह से इक्वली इसको स्प्रेड कर लेंगे, इक्वली स्प्रेड कर लेंगे ताकि कोई भी एयर बबल अंदर ना हो। थोड़ा टैप करेंगे ताकि बिल्कुल अंदर से एयर बबल रिमूव हो जाए और उसको फ्रिज में रख देंगे तकरीबन चार घंटे के लिए। अब यहाँ पर एक आधा कप मैंने पानी बॉईल किया है और उसमें एक ऑरेंज जेली का पैकेट डिज़ोल्व कर लिया है आधा कप पानी में, और उसको अच्छी तरह से डिज़ोल्व करेंगे ताकि उसके पार्टिकल्स बिल्कुल ख़त्म हो जाएं। अब मैं आधा कप नॉर्मल पानी, ठंडा पानी यूज़ नहीं करना है, नॉर्मल पानी डालूंगी और चूल्हे को बंद करके इसको अच्छी तरह से मिक्स करूंगी, क्योंकि हमें इसको केक के ऊपर पोर करना है तो हमें गर्म नहीं डालना है, वरना हमारा सारा केक जो है वो ख़राब हो जाएगा। यहाँ मैंने ऑरेंज की स्लाइसेस ले ली हैं जिसकी सीड्स अंदर से रिमूव कर दी हैं, सीड्स निकाल दी हैं कट लगा के, और इसको आप किसी तरह से भी जैसा आपको अच्छा लगे वैसा इसको ऊपर डेकोरेट कर दीजिए। डेकोरेट करने के बाद जो जेली हमारी ठंडी हो गई है, तकरीबन हल्की हल्की सी वार्म होगी, वो हमें पोर करनी है इसके ऊपर ताकि बहुत अच्छा सा ग्लेज और बहुत अच्छा सा फ्लेवर इसके ऊपर आ जाएगा। इसको पूरा अच्छी तरह से निकाल देंगे और पूरे पे स्प्रेड कर देंगे। और इसको अब आठ से नौ घंटे, आप बारह घंटे भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने आठ घंटे रखा था और ये बहुत अच्छी तरह से सेट हो गया था फ्रिज में। और आठ घंटे के बाद आप इसका रिजल्ट देखें, बहुत ही ज़बरदस्त सा ये हमारा चीज़ केक रेडी है और बहुत ही क्रीमी बना था। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। ये देखें मैंने इसको रिमूव कर लिया है। लूज़ बॉटम पैन से ये होता है कि ये बहुत ईजीली रिमूव हो जाता है और ये रेडी है। और आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।